हेलो नमस्कार बच्चों, आप सबका हार्दिक स्वागत है आपका प्यारा channel AtoZ study point पर। मैं प्रदीप सर आज हम क्लास लेके आए हुए हैं। ये प्रश्नावली 2.2 का अध्ययन करेंगे और ये क्लास सेवन से है। और ये देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ये सभी क्वेश्चन का आज हम सॉल्यूशन करेंगे। तो प्यारे बच्चों वीडियो के अंत तक बने रहें। प्यारे बच्चों देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर वन का हम तैयारी कर रहे हैं। तो यहाँ क्या लिखा है, निम्नलिखित की आकृति बनाकर दर्शाइए। तो दो गुना दो बटे तीन है, तो इस आकृति को बनाने के लिए आपको क्या-क्या करना होगा। यहाँ देखिए दो है और यहाँ गुना है और यहाँ पर आपका क्या है, दो बटे तीन है। तो इसको बनाएंगे कैसे, जैसे यहाँ आपका दो है ना, तो ध्यान रहे आप क्या करेंगे, दो तो घेरा बना लीजिए। ये देखिए आपका ये दो घेरा है, यानी दो गोल बना लेंगे। इसी तरह से कोई भी आकृति बना लेंगे, दोनों बराबर होना चाहिए। अब इसमें कह रहा है कि ये देखिए तीन जो है तो तीन घर बनाना है, यानी दो यहाँ है तो दो घेरा बना दिए, दो छाया बना लिए। अब यहाँ कह रहा है तीन, तो तीन आपको घर बनाना है, तो तीन घर कैसे बनाएंगे, ये देखिए आपके पास तीन घर होना चाहिए, है कि नहीं। तो तीन घर हम कैसे बनाएंगे, ऐसे कर लिए। ये देखिए तीनों बराबर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। इस तरह देखिए दोनों में हम क्या करें, दो बटे तीन भाग कर रहे हैं, ठीक है ना। अब यहाँ क्या है, दो है, दो का मतलब ये कह रहा है कि आपका दो पार्ट कलर होना चाहिए, तो कोई दो पार्ट को हम कलर कर दिए। ये देखिए ये एक और इसमें से देखेंगे एक, ये देखिए दो कलर कर दिए। और इसमें भी आपको कह रहा है दोनों में, तो इसको यहाँ से हम कलर कर दिए, यहाँ से ये, और इसको यहाँ से हम कलर कर दिए। तो बच्चों ये देखिए ये आपका आंसर हो गया, यही इसमें करने के लिए कहा था, तो आप समझ गए होंगे। अब यहाँ बी नंबर में यहाँ कह रहा है तीन, तो यहाँ तीन तो घेरा बना लीजिए ना, तीन आकृति बना लीजिए, एक, एक दो और ये हो गया आपका तीन। अब इसमें क्या कह रहा है, देखिए इसमें चार कह रहा है, ध्यान रहे यहाँ पर चार है, यानी चार भाग होना है। तो ये देखिए हम चार भाग इसको बना दिए। इसमें भी क्या करेंगे, चार भाग बना लेंगे, इसमें भी हम चार भाग बना लेंगे। अब इसमें कह रहा तीन पार्ट है ना, ये तीन चौथाई कह रहा है, तो ये तीन चौथाई में से तीन घर को रंगना है। तो ये एक घर को रंग दिए, ये दूसरा घर को रंग दिए, ये तीसरा घर को रंग दिए, ये हो गया एक पार्ट खाली रहेगा। अब उसी तरह इसमें से भी करने के लिए कहा रहा है, तो इसको क्या करेंगे, एक घर को इसको यहाँ, एक घर को इसको यहाँ, ये देखिए ये भी कलर हो गया। अब उसी तरह सेम इसी तरह भी करना है, यहाँ पर एक, फिर यहाँ दूसरा घर रंग हो गया, फिर यहाँ तीसरा घर रंग हो गया। तो ये जो तीन गुना तीन बटे चार है ना, तो इसी तरह इसको छायांकित किया जाता है। अब यहाँ देख रहे हैं फोर गुना वन बाय थ्री है, तो यहाँ क्या है, इसका मतलब ये क्या कह रहा है, ये फोर का मतलब है चार तो घर बनाना है, तो एक दो तीन और ये हो गया चार। अब यहाँ क्या है, तीन है ना, तो तीन जैसे यहाँ दिया है तो तीन भाग करना है, याद रहे तीन भाग करने के लिए कह रहा है। तो चलिए कोई दिक्कत नहीं है, हमने तीन भाग कर दिया, ये देखिए तीन भाग आपका हो गया। फिर इसमें से भी आपको तीन भाग करना है, ये हो गया। फिर इसमें से भी आपको तीन भाग करना है, ये तीन भाग हो गया।
अब ये क्या कहता है, एक भाग को रंग करना है, यानी सभी में एक पार्ट को रंग करना है। तो एक पार्ट को रंग कर दिए, फिर इसका इस पार्ट को रंग कर दिए, इसका एक पार्ट को रंग कर दिए, यानी किसी पार्ट में एक ही को रंग करना है, और यहाँ भी इसको रंग कर दिए। प्यारे बच्चों देख लीजिए, तो इस तरह से आपका देखे ये आपका सॉल्यूशन कंप्लीट हो गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। यहाँ पर देखने प्यारे बच्चों दो नंबर में क्या कह रहा है, निम्नलिखित आकृति के छायांकित भागों के भिन्नों को लिखकर योग कीजिए और योगफल का छायांकित आकृति भी बनाइए। तो प्यारे बच्चों इसको कैसे बनाएंगे, तो इसका भिन्न बच्चों क्या लिखेंगे, ये देखिए इसका चार पार्ट है, तो यहाँ क्या लिखेंगे, चार पार्ट लिख लीजिए। और कलर कितना है, एक पार्ट है, तो ऊपर में एक लिखिए। ये कितना है, कलर आपका एक पार्ट है तो यहाँ एक लिखेंगे। और घर कितना है, चार घर है तो चार लिखेंगे। इसमें कलर है एक और घर है आपका चार, तो ये हो गया। अब ये हम क्या लिखें, निम्नलिखित आकृतियों छायांकित भागों के भिन्नों को लिखकर योग कीजिए। ये भिन्न लिख दिए, इस तरह से इसका हो गया। अब ये देखिए एक इसका हो गया एक बटे चार, इसका भी एक बटे चार, इसका भी एक बटे चार। अब कहता क्या है, इस सबको आप जोड़ दीजिए। क्या करेंगे, एक बटे चार प्लस एक बटे चार प्लस एक बटे चार, ये आपको जोड़ने के लिए कहा रहा। तो चार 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 का लघुत्तम निकालेंगे, कितना होगा मालूम है आपका, चार ही होगा बच्चों। अब यहाँ देखिए क्या है, एक प्लस एक प्लस एक कितना हो गया, जोड़ देंगे तीन हो गया, तीन बटे चार हो गया। बच्चों यही तो आपका आंसर हो गया। देखिए कितना अच्छा से आपको बता दिया। इस तरह से बनाने का प्रयास करेंगे बच्चों। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब नेक्स्ट आकृति में दिया है, इसको भी छायांकित करके आपको जोड़ना है। तो ये कितना है देख रहे हैं, यहाँ से यहाँ तक कितना घर है, तो आठ घर है, तो यहाँ पर आठ लिखिए। और रंग कितना क्या है, एक घर किया है तो एक लिखिए। इसका कितना है, वही इसका आठ घर है। रंग कितना है, एक घर, तो एक लिखिए। अब यहाँ देखिए इसका भी कितना घर है, आठ घर है, और रंग कितना क्या है, एक घर क्या है, कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या कर रहा है, इसको जोड़ दीजिए। तो जोड़ते हैं कैसे, एक बटे आठ प्लस एक बटे आठ प्लस एक बटे आठ हो गया। अब इसको बच्चों क्या करना है, इसको जैसे ही जोड़ेंगे बच्चों, आठ आठ और आठ का लघुत्तम लेंगे तो कितना होगा जानते हैं, आठ ही होगा। अब यहाँ कितना एक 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 है, तो एक जोड़ एक जोड़ एक करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तीन बटे आठ बच्चों, यही तो आपका आंसर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। बच्चों यहाँ पर देख रहे हैं क्या करा, गुना करके मिश्रित भिन्न में व्यक्त कीजिए। तो पहले इसको गुना करना है, तो बच्चों गुना कैसे करेंगे, सात और दो को पढ़ेंगे कितना होगा, सात दूनी चौदह होता है, चौदह बटे तीन लिखिए, ये हो गया। अब इसको क्या करें, मिश्रित भिन्न में लिखने के लिए, तो मिश्रित भिन्न में कैसे लिखेंगे, तो चौदह में तीन से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा जान रहे हैं, चार तिया बारह, बारह और दो चौदह, तो बच्चों आपका चार पूर्णांक दो बटा तीन आ गया, यही इसका आंसर हो गया। अब दो नंबर में क्या करा, इसको भी आपको गुना करके लिखना है, क्या लिखेंगे ध्यान दीजिए, दो दूनी चार और चार बटा कितना हो गया तीन। अब इसको क्या करेंगे, इसको भी भिन्न, मिश्रित भिन्न में लिखेंगे। यहाँ पर क्या लिखेंगे, तीन एका तीन और एक चार, तो हो गया। तो यही आपका आंसर हो गया। इस तरह से बच्चों बनाने का प्रयास करेंगे। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड में, आपका क्वेश्चन नंबर दिया हुआ है, ध्यान से इसको देखेंगे तो चार गुना दो बटे तीन है। तो इसको कैसे बनाएंगे, तो इसको बनाने के लिए सीधा से देख लीजिए ना, चार और दो को गुना कर देंगे कितना होगा, चार दूनी आठ होगा, आठ बटा तीन होगा। और इसको फिर क्या करेंगे, इसको मिश्रित भिन्न में व्यक्त करना है। तो मिश्रित भिन्न में व्यक्त करने के लिए आठ में तीन से भाग देना पड़ता है। तो आपके पास क्या आ जाएगा, तीन दूनी छः, छः और दो आठ। बच्चों यही इसका आंसर हो गया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ में। फोर्थ नंबर क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो तीन गुना दो बटा तीन है, तीन गुना दो बटा तीन है। तो इसको बनाना है। तो इसको बनाने के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर ध्यान दीजिए, आप कहेंगे इसको इसको हम कटा देंगे, लेकिन आपको कह रहा है गुना करने के लिए ना, तो गुना करके आप इसको बना सकते हैं, है कि नहीं। जैसे ही इसको हम करते हैं, इसको भी कटाएंगे तो वही दो आंसर आएगा, इसको गुना भी करेंगे तो वही आएगा। देख लेते हैं, तीन और दो को गुना करेंगे तो कितना होगा, छः हो जाएगा, और यहाँ तीन है, तीन लिख लीजिए। और फिर क्या करेंगे, देखिए तीन दूनी छः ये कट जाता है, तो आंसर आपका क्या आ गया, दो आ गया। बच्चों यही आपका आंसर हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं प्यारे बच्चों। देख रहे निम्नांकित आकृतियों में दिए गए भाग को छायांकित कीजिए। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर वन, ये क्वेश्चन नंबर टू है, ये क्वेश्चन नंबर थ्री है। तो प्यारे बच्चों ध्यान दीजिए, इसका कारण दो बटे तीन भाग आपको कलर करना है। यह तीन का मतलब है, देखिए एक दो तीन लाइन दे दी है, इसका दो भाग रंग करना है। तो दो भाग क्या रंग करेंगे, ये देखिए इसको रंग कर दिए, तो यही इसमें कहा रहा दो भाग रंग करने के लिए। तो इस तरह से आप देखकर अच्छी तरह से इसको कलर कर सकते हैं। उम्मीद है बच्चों आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इसमें दिया हुआ है कि एक बटे चार भाग को रंग करना है। तो एक बटे चार भाग का मतलब चार है ना, तो एक दो तीन चार है, और एक भाग को रंग करना है यानी पूरा यहाँ से यहाँ रंग कीजिए या इधर से इधर कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको एक भाग को हम रंग कर देते हैं। तो इस तरह से कह रहा है एक पार्ट यानी एक चौथाई को रंग करना है, तो इस तरह से आप रंग कर सकते हैं। अब इसमें कह रहा है तीन बटे पाँच भाग, यहाँ देखिए पाँच है ना, देखिए एक दो तीन चार पाँच भाग को हम बना दिए। अब इसमें कह रहा है तीन भाग का, तो तीन भाग आपको क्या करना है, कलर कर देना है। तो तीन भाग कैसे कलर होगा, ये देखिए एक, ये हो गया आपका एक, और ये भी हो गया एक, यानी इसमें आपको क्या करना है, तीन लाइन को रंग करना है। तीन का मतलब है तीन रंग को रंग करना है। तो यहाँ देखिए आपका हो गया एक, ये हो गया दूसरा लाइन, ये भी आपका दूसरा लाइन हो गया, और ये भी आपका दूसरी लाइन है, तो ये कलर हो गया। अब इसमें और एक पार्ट करेंगे तो हो जाएगा क्या, तीन बटे पाँच भाग को हम क्या किए बच्चों, इसको कलर कर दिए। तो इस तरह से ध्यान से इसको देखकर बच्चों बनाने का प्रयास करेंगे। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर। ये फोर्थ नंबर क्वेश्चन था, अब आते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन में। अब यहाँ देख रहे हैं प्यारे बच्चों आपका क्या है, निम्नलिखित का मान ज्ञात करें। तो मान ज्ञात कैसे करेंगे, दो पूर्णा एक बटे चार का एक बटे तीन है। तो प्यारे बच्चों इसको बनाने का प्रयास करते हैं। चार को दो बार पढ़िए कितना होगा, चार दूनी आठ और एक नौ हो जाएगा, नौ बटे चार का का मतलब होता है गुना एक बटा तीन लिख दीजिए। ये हो गया आपका। बच्चों इसको गुना यहाँ से कर सकते हैं, इसको भी यहाँ से कटा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे इसको गुना करते हैं नौ एकान कितना हो गया, नौ हो गया, और ये कितना हो गया, चार तिया बारह हो गया। तो बच्चों इसको कैसे बनाएंगे, ध्यान से दीजिए इसको।
तीन तिया नौ कर देंगे, तीन चौक बारह कर देंगे बच्चों। तो आपका क्या होता है, इस चीज़ को देख रहे हैं तो आप यहाँ देखेंगे कि तीन एक तीन इसको कटाते तो तीन होता था, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, तीन बटे चार बच्चों आपका आंसर हो जाएगा। अब यहाँ देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर बी में है पाँच पूर्णांक एक बटा दो, तो क्या करेंगे, पाँच दूनी दस, दस और एक ग्यारह हो गया, यानी एक को जोड़े ग्यारह बटे दो, का का मतलब होता है गुना। अब दो बटे पाँच को यहाँ पर लिखेंगे। अब दो और दो को हम काट देते हैं, कितना हो गया, ग्यारह बटे पाँच हो गया। तो आपका आंसर क्या हो गया बच्चों, ग्यारह बटे पाँच हो गया। अब यहाँ देखते हैं क्वेश्चन नंबर सी में तीन पूर्णांक एक बटे चार का एक बटे दो है, तो चार तिया बारह, एक कितना हो जाएगा तेरह, पूर्णांक तोड़ देते हैं इसको, तेरह बटे चार हो गया। का का मतलब गुना होता है, गुना लिखिए, एक बटा दो लिख लीजिए बच्चों। अब तो कहीं कटेगा नहीं, तो तेरह और एक को गुना करेंगे कितना होगा, तेरह हो जाएगा, और चार दूनी कितना हो जाएगा, चार दूनी आठ होगा। प्यारे बच्चों आपका यही आंसर हो गया। बहुत ही सरल ढंग से आपको बता रहे हैं बच्चों कि आप समझ जाएंगे। छः तीन पुनः एक बटे छः का दो बटे तीन है, इसको हल कैसे करेंगे, छः ते अठारह और एक को जोड़ेंगे, छः ते अठारह और एक जोड़ेंगे उन्नीस हो गया, तो उन्नीस बटे आपका कितना हो गया छः, का का मतलब होता है गुना, दो बटा तीन लिख दीजिए, दो बटा तीन लिखिए। अब क्या करेंगे, दो तिया छः कट जाता है आपका, तो यहाँ क्या है उन्नीस है, यहाँ पर उन्नीस लिख लीजिए। तीन और तीन को गुना करेंगे कितना होगा, नौ हो जाएगा। प्यारे बच्चों यही आपका आंसर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ देखते हैं नौ पूर्णा एक बटे दो का पाँच बटे सात है, क्या करेंगे, नौ दूनी अठारह एक को जोड़ेंगे, नौ दूनी अठारह एक कितना हो गया उन्नीस हो गया, यहाँ पर उन्नीस लिखिए, उन्नीस बटे दो का का मतलब होता है गुना, पाँच बटे सात को लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब उन्नीस और पाँच को गुना करेंगे क्या होगा, उन्नीस पच्चीस पंचानवे होता है, नाइन्टी फाइव, और ये सात दूनी कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। प्यारे बच्चों यही आपका आंसर हो गया। इस तरह से बच्चों आप बनाने का प्रयास करेंगे और जहाँ जहाँ यदि कटे इसको कटा के भी आप आगे बढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आइए बच्चों अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर एफ में। तो यहाँ देखते हैं क्या करता है कि चार पूर्णांक दो बटे सात का दो बटे पाँच है, तो यहाँ क्या करेंगे, सात चौक अट्ठाईस और दो को जोड़ेंगे कितना होगा, सात चौक अट्ठाईस दो तीस हो जाता है, तो तीस बटे कितना हो गया सात, का का मतलब गुना है तो गुना लिख दिए, दो बटे पाँच, दो बटे पाँच लिखे तो क्या हो गया पाँच छः तीस हो गया आपका। अब यहाँ गुना कर देंगे, छः और दो को गुना करेंगे तो बारह हो जाएगा, बारह बटे क्या सात है, तो बारह बटे सात बच्चों आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं प्यारे बच्चों कि छः नंबर में कि जयदेव और महादेव पिकनिक पर गए, उनकी माँ उन्हें तीन लीटर दूध एक बोतल में दी। महादेव ने कुल दूध का दो बटे तीन भाग एवं शेष दूध जयदेव ने पिया। तो कहता महादेव ने कितना दूध पिया, तो इसको कैसे बनाएंगे, इसको बनाने के लिए आप देखिए, यानी तीन का दो बटे तीन भाग क्या बनाएंगे, तीन का दो बटे तीन भाग कितना हो जाएगा जान रहे हैं, तो तीन गुना का का मतलब गुना होता है, दो बटे तीन लिखेंगे तो ये ये आपका कट गया, ये कितना हो गया दो आपका बच्चों आंसर हो गया। यानी महादेव ने दो लीटर दूध को पी गया, यानी ये महादेव का हो गया। तो बच्चों ये था आपका क्वेश्चन आंसर। आज कंप्लीट कर लिए पूरा क्वेश्चन आंसर को। प्यारे बच्चों आज देख लिए 2.2 का सॉल्यूशन पूरा का पूरा कर लिए। अब नेक्स्ट क्लास में हम लेकर आएंगे 2.3 का। तो 2.3 का देख रहे हैं क्वेश्चन क्या कर रहा है, ये देखिए 2.3 का नेक्स्ट क्लास में हम अध्ययन करेंगे। Thank you.